तो guys this is Vijay Kumar RATHOD. आज हम जानेंगे कि PDF में से कंटेंट कैसे कॉपी करके Word में ट्रांसफ़र करना है। इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के शेयर किया हुआ है कि PDF को Word में कैसे कन्वर्ट करें, उसके लिए कौन सी वेबसाइट का यूज़ करें। तो उसकी डिटेलिंग अगर आपको जाननी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आप डिटेल्स एक्सेस कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम है I love P D F dot com. तो अभी यहाँ पर सिंपल हम अगर एडिटेबल PDF है तो आप उसको कॉपी करके डायरेक्ट कंटेंट को एक्सेस कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक डेमो PDF बनाया हुआ है, उसको ओपन करेंगे। फॉर एग्जांपल ये बॉक्स है और कुछ कंटेंट है, तो मैं कंट्रोल ए करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो भी कंटेंट है वो हाईलाइटेड हो गया। ठीक है, उसको कॉपी करेंगे कंट्रोल सी करके। ठीक है, मैं नेक्स्ट Word ओपन कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर शॉर्टकट की यूज़ कर रहा हूँ, विंडो की प्लस आर का यूज़ कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर रन विंडो खुल जाएगा, उसमें मैं लिखूँगा विन वर्ड। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी विन वर्ड लिख के आ गया। विन वर्ड टाइप करने के बाद, एंटर करने के बाद यहाँ पर आप Word ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कंट्रोल वी करूँगा तो यहाँ पर जो फर्स्ट बॉक्स वाला जो सेक्शन था, टेबल था, वो आप देख सकते हैं। और सेकंड जो ऑप्शन है हमारा टेक्स्ट है, तो मैं उसको अलग से कॉपी करूँगा राइट क्लिक करके, या तो आप कंट्रोल सी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो भी टेक्स्ट कंटेंट था वो यहाँ पर आ गया। सेम वे अगर एडिटेबल PDF फाइल है तो आप उसका जो भी इंटरनल पिक्चर्स वगैरह है या तो फिगर्स वगैरह हैं उसको आप कॉपी, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो सिंपल वे है, इसके हिसाब से हम जो भी कंटेंट है वो कंट्रोल सी और कंट्रोल we करके कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। आपको कोई भी क्वेरीज है इसके रिगार्डिंग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। Please like and share. Thank you very much.